Hello friends, आज की वीडियो में हम लोग डीटेल में रिस्कस करेंगे इंडियन पॉलिटी का एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक जिसका नाम है प्रियेंबल ओफ कॉंस्टिउशन यानि भारतिय समविधान की प्रस्तावना सबसे पहले ये समझते हैं कि ये कॉंस्टिउशन होता क्या है तो कॉंस्टिउशन basically set of rules, principles या फिर guidelines होती है जिनके base पर देश की government या फिर institution काम करते हैं उस देश में रहने वाला आम नागरिक हो या फिर सरकार सभी को इस constitution के दाइरे में रहकर ही काम करना होता है In fact, कौन नागरिक है और कौन नहीं वो भी हमें इस constitution से ही पता चलता है अब ये जो set of rules या फिर guidelines हैं यानि ये constitution ये written हो सकता है या फिर unwritten पूरे world में total 195 countries हैं इन में से 5 या 6 countries को छोड़ दो तो बाकि सभी countries के पास written constitution है यानि around 190 countries के पास पूरी तरह से एक written document यानि ये constitution है और इन में से 70% देशों के constitution एक preamble के साथ शुरू होते हैं अब ये preamble क्या है और ये ही तो हमारा आज का topic है आप सभी लोगों ने कभी न कभी कोई cookery वीडियो देखी ही होगी इन शोज में कोई भी डिश बनाने से पहले ये बताया जाता है कि इस डिश को बनाने के लिए कौन-कौन से ingredients का इस्तमाल किया गया है और आण्टी नमक हमारा जो constitution है वो भी कई सारे ingredients से मिलकर बना है इन ingredients का नाम है तो जब हमारा constitution बन कर तयार हो गया तो इन सब ingredients को constitution के पहले पन्ने पर लिख दिया गया इस पन्ने को कहा जाता है प्रियम्बल अमेरिका सबसे पहला देश था जिसने अपने constitution की शुरुवात एक प्रियम्बल से की बाद में इसी practice को बहुत सारे देशों ने follow किया including India Indian constitution का प्रियम्बल objective resolution की बेस पर तयार किया गया है अगर आपको ये नहीं पता कि objective resolution क्या है तो आप ध्यान से सुन नहीं रहे हो मेरी बात objective resolution मैंने पिछली वीडियो में बहुत ही detail में discuss किया था link आपको description मिल जाए कि आप उसको देख सकते हैं अब हम इतनी देर से preamble preamble कर रहे हैं तो एक काम करो आपना एक बार preamble देख ही लो नजर मार लो एक बार यहाँ पे जो left में है ये English में है और जो right में है वो Hindi में है अब जो है हम इस preamble को थोड़ा detail में समझेंगे इस preamble को अगर हम मोटे मोटे दोर पे देखें तो ये तीन component से मिलकर बनाए पहला ये दूसरा ये और जी तीसरा ये पहला component हमें बताता है कि इंडिया कैसा देश है यानि इंडिया as a state का nature क्या है इसके बाद दूसरे component में हमें हमारे constitution के objectives के बारे में पता चलता है यानि कि हम अपने constitution से actually में achieve क्या करना चाहते हैं जैसे कि सभी को justice मिले सभी को बराबर का दर्जा मिले आपस में भाई चारा हो वगरा वगरा और preamble के तीसरे component में हमें देखने को मिलती है एक date जो कि है 26 November 1949 ये वो date है जिस दिन constitution को adopt किया गया था यानि वो दिन जिस दिन constituent assembly ने draft constitution को accept कर लिया था इसके अलावा इस preamble में एक बात और notice करने वाली है एक बार आप ये highlighted portion को एक साथ पढ़ो we the people of India hereby adopt, enact and give to ourself this constitution इसका मतलब हमें preamble से ये भी पता चलता है कि ये constitution हम भारत के लोगों ने अपने आपको दिया है इन words का बहुत ही important meaning है आप सोचो यहाँ पर ये भी तो लिखा हो सकता था we the members of constituent assembly hereby adopt, enact and give constitution to the people of India लेकिन लिखा क्या है? लिखा ये है we the people of India hereby adopt, enact and give to ourself this constitution इससे हमें पता चलता है कि constitution के पास जो power है उसे वो power भारत के लोगों ने दी है इसके अलावा आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब इंडिया का constitution adopt किया गया था 26 नवबर 1949 को तो उसमें तीन वर्ट्स नहीं थे कौन से थे ये तीन वर्ट्स socialist, secular और integrity तो अब जो हम ये प्रेम्बल देख रहे हैं इसमें ये तीनों वर्ट्स आए कहां से ये तीनों वर्ट्स 1976 में 42nd Constitutional Amendment Act के द्वारा लाए गए तो ये था प्रेम्बल का part 1 वीडियो part 2 में हम इन सभी ingredients को बहुत ही detail में cover करेंगे और साथ ही साथ कुछ और important details भी cover करेंगे इस वीडियो का mind map आप telegram group से download कर सकते हैं link आपको description में मिल जाएगा notes के लिए bookstawa.com website check कीजिए bookstawa channel पर history और quality के बहुत सारे topics पर videos available हैं आप उनको भी देख सकते हैं अगर आपको ये video अच्छे लगी है तो इसको like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और ऐसे ही और videos को देखते रहने के लिए bookstawa channel को subscribe कीजिए thank you so much for watching bookstawa